नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मुकेश अग्रवाल और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल BIG Jankari। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे post office small savings interest rate के बारे में, जो कि October 2020 से December 2020 तक आपको मिलने वाला है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हर क्वार्टर में इसका रेट ऑफ इंटरेस्ट चेंज करती है, तो उसी प्रकार इस क्वार्टर में भी क्या बदलाव किए गए हैं इस वीडियो में आपको संपूर्ण जानकारी मिलेगी, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं 30 सितंबर 2020 को ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसमें कि सब्जेक्ट में आप देख सकते हैं revise, revision of interest rate for small saving scheme, यानी कि 3rd quarter के लिए आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट में क्या बदलाव किया गया है उसके लिए नोटिफिकेशन है। तो ये बहुत ही खुशखबरी की बात है। पहला क्वार्टर में जो रेट ऑफ इंटरेस्ट था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने उसे 2nd quarter में भी continue रखा था, और अब यही 3rd quarter में यानी कि October, 1 October 2020 से 31 December 2020 तक आपका इंटरेस्ट रेट अनचेंज रहेगा। इसमें कोई भी, कोई भी बदलाव नहीं किया गया है, जो कि बहुत ही बेहतरीन बात है। आप अगर चाहे तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की कोई भी स्कीम में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, आपको जो रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता था वही मिलेगा। इसकी आगे सारी डिटेल्स आपको आगे मिलेगी, तो वीडियो में बने रहें। आगे बढ़ते हैं, यहाँ सबसे पहले आप इसके रेट ऑफ इंटरेस्ट के बारे में जान लेते हैं। सबसे पहले जानेंगे post office saving scheme में आपको कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता है। यहाँ आपको 4% का रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा, जो कि बहुत ही बेहतरीन है। अगर आप टॉप मोस्ट 5 या 10 बैंकों को कंपेयर करेंगे सेविंग्स अकाउंट का, तो इसमें अच्छा रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता है और ये आपका 100% सेफेस्ट एंड गारंटेड है Post Office में जो भी स्कीम में आप निवेश करते हैं। Monthly Income Scheme की अगर बात करें MIS में, इसमें आपको 6.6% का रिटर्न मिलता है। अगर रिकरिंग डिपॉजिट की बात करें RD, जिसे RD के नाम से फेमस है, इसमें आप मंथली इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। इसका रेट ऑफ इंटरेस्ट 5.8% है। अब सुकन्या की अगर बात करें, सुकन्या समृद्धि अकाउंट, इसमें आपको 7.6% का रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता है। अगर आपके घर में 10 साल से नीचे की बेटी है, गर्ल चाइल्ड है, तो आप उसके नाम पे इस अकाउंट को खोल सकते हैं। इसमें 1.5 लाख तक का अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो वो एटीसी में एलिजिबल आता है। पब्लिक प्रोविडेंट फंड, जो कि पीपीएफ के नाम से बहुत ही मशहूर है, इसमें आपको 7.1% का रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता है। इसमें भी आप 1.5 लाख रुपए तक जो इन्वेस्टमेंट करेंगे वो एटीसी में एलिजिबल होगा। सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम की अगर बात करें तो इसमें आपको 7.4% का रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता है। इसमें भी आप 1.5 लाख तक एटीसी में एलिजिबल पा सकते हैं। अब इसके बाद बात कर लेते हैं नेक्स्ट स्कीम के बारे में, जो कि नेशनल सेविंग स्कीम्स यानी कि एनएससी जो कहते हैं हमें। इसमें आपको 6.8% का रेट ऑफ इंटरेस्ट है, बहुत ही बेहतरीन है दोस्तों। आप बैंक में अगर 5 साल की कोई भी टैक्स सेविंग स्कीम खोज रहे हैं तो बैंक के हिसाब से इसमें आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट 1% ज़्यादा ही मिलेगा मेरे हिसाब से। आप कंपेयर कर लीजिएगा, आपको जिस बैंक में करना है उससे पहले आप Post Office में ज़रूर कंपेयर कीजिएगा। इसमें भी आप 1.5 लाख का निवेश जो करते हैं वो एटीसी में एलिजिबल है। किसान विकास पत्र जो कि KVP के नाम से जाना जाता है, इसमें आपके पैसे 124 महीने में डबल हो जाते हैं, यानी कि 10 साल 4 महीने में। इसका रेट ऑफ इंटरेस्ट है 6.9%। अब बात कर लेते हैं वन ईयर टर्म डिपॉजिट, जो कि इसे फिक्स्ड डिपॉजिट भी आप बोल सकते हैं, इसे शॉर्टकट में TD कहते हैं। इसमें आप एक साल के लिए अगर निवेश करते हैं तो आपका 5.5% का इंटरेस्ट है। दो साल के लिए अगर आप जमा करते हैं तो इसमें भी 5.5% का इंटरेस्ट है। तीन साल के लिए अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो इसमें भी आपको 5.5% मिलेगा। और अगर आप पाँच साल के लिए टर्म डिपॉजिट करते हैं यानी कि फिक्स्ड डिपॉजिट करते हैं तो इसमें आपको 6.7% का रिटर्न देखने को मिलेगा, जो कि बहुत ही बेहतरीन है। इसमें अगर पाँच साल के आप फिक्स्ड डिपॉजिट कराते हैं बैंक पोस्ट ऑफिस में तो आपको डेढ़ लाख रुपए तक का जो इन्वेस्टमेंट है वो एटी सी में एलिजिबल होगा। दोस्तों, इस चैनल पे मैंने ये चार वीडियो भी अपलोड की हुई है, जिसमें कि आपको post office MIS scheme, recurring deposit, post office Kisan Vikas Patra और पोस्ट ऑफिस फिक्स्ड डिपॉजिट की पूरी संपूर्ण जानकारी डिटेल्स में दी गई है। आप इन वीडियो की Link मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां जाके इन वीडियो को देख सकते हैं। दोस्तों, अगर मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को आप लाइक कीजिए। लाइक करते हैं तो मुझे मोटिवेशन मिलता है और मैं आप लोग के लिए ऐसी वीडियोस लाता रहता हूँ अप टू डेट जितनी जल्दी हो सके। अगर आपका कोई डाउट है तो आप मुझे नीचे कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं रिप्लाई देने की कोशिश करूंगा। मेरे इस चैनल पर नए हैं तो नीचे लाल बटन कलर के बटन को सब्सक्राइब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि मैं जो भी वीडियोस पोस्ट करूं उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you.